वेल्कम बैक माई दियर फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग मैं हूँ आपका दोस्त नितिन और आज हम डिस्केशिंग कर रहे हैं अपने छोटे-छोटे-चोटे-चैप्ट ऑफ अकाउंटिंग इंदर एक नया टॉपिक जो आप ही लोगों ने मुझे सेज़ेश कर रहे हैं उसका नाम है प्री पेइड एकस्पेंस मतलब प्रि फेड़ को मतलब क्या होगा आपने आज कर देखना पिर फी पेड़् आपके जो मुबाइल की आप प्रिचाज करते हो प्री पेड़ होते हैं आज कर तो electricity meter भी प्री पेड आता है आज ले वाटर बिली रहे गया जो वो प्रीपेड नहीं है बागी सब चीज हमारी प्रीपेड पर आप खर्जी ओप्शन ले सकते हो कि आपने पहले से ही पैसे दे रहे है अब जितना पैसे दे रहे है उतना यूज करोगे अभी है क्या प्रीपेड का मतलब क्या है वी हमने की को त समयाने। कई बचों को पता भी है इसके बारे में लेकिन कई बचोना था यूषा बचार घ्र शी और अप को फूस्त बूंत आप प्रूसरी होता होता है सबूज आपके घर में आज कूछ आपने कंस्ट्रक्शन करानी है आपने का जी construction का जो contract amount है जो आपने contract costing बढ़ा होगा तो कोंट्रैक्ट amount है हमने कितना है इसाब 20 लाग रुपे है तो ठीक है 20 लाग है आप काम कर से शुरू कर रहे हैं उसने को जी हम एक महिने के बाद शुरू करेंगे ठीक है तो आप काम शुरू कर दें है एक मिएने बाद उसने का नहीं सर ऐसे नहीं थे पहले एडवाँस ॥ा छिंस तो कश Lambreley नहीं हुआ थो सबस्क्रोण पांस रॉपर हम रह pouskov a withdrawal फ इसका अडवास पे कर दिया नहीं हुआ अंधिम क्या काम शुरू हो गयाuje आंसर इज नो, काम शुरू अभी नहीं हुआ Sir, तो काम जब शुरू नहीं हुआ, तो यह जो एडवांस पेमिंट थी, त्ञोकि यह खर्चा फ़े लिए, उसके वापिस तोय एसा ममना नहीं कुछ, हमारा खर्चा है, तो यह एडवांस पेमिंट होई हो, हमारे क्या हो गया ? एक तरह से prepaid advance दे दिया आपने किसी को लेकि उसके बदले अभी काम नहीं हुआ तो वो हमारे ले क्या हो गया एक ऐसा खर्चा जिसके बदले में काम नहीं मिला लेकिन हमने खर्चा advance दे दिया अब जब भी वो काम करेगा वो पैसा वसूल हो जाएगा एक तरह से हमारा पैसा वसूल हो जाएगा तो वाट वी है डिर टी we have made some payment in advance against some work or services to be rendered or to be delivered maybe in the future तो हम नहीं क्या किया? एक महिन ने बाज श्रूरू होने वाले काम के लिए आज ही 5 लाग रुपे दे दिये तो जो आज की डेट में हो गया यह क्या हो गया प्रीपेड एक्सपेंस प्रीपेड एक्सपेंस क्या हो गया मतलब यू हैव मेट पेमेंट इन एडवांस अब इसका मतलब यह हमारी एसट है लाइबिलिटी है हमने किसी को पैसे दे दिया लेकिन काम तो हुआ नहीं तो वह हमारे लिए क् अब क्या वो यह खर्चा इस महिने का खर्चा मानगा जाएगा क्या यह खर्चा इस महिने या इस साल का खर्चा मानगा जाएगा आप क्योंकि आप accounting पड़ रहे है तो इसमें आप yearly पड़ते हो आपने 2022 में किसी को 2022 में किसी को 1,00,000 रुपे एडवांस दे दिया कि भईया 2023 में काम कर दियो तो क्या वो खर्चा 1,00,000 2022 का मानने जाएगा आंसर विल बी नो ये कब का खर्चा मानने जाएगा ये खर्चा मानने जाएगा 2023 का तो इसका मतलब इस बार अगर आपने, suppose ये रेंट होता आपका, टोटल आपने रेंट पे किया था 5,00,000 रुपे लेकिन उसमें 1,00,000 रुपे अगले साल के लिए था, तो आप क्या करोगे इस साल का प्री पेड इस में से माइनस कर दोगे इस साल का खर्चा कितना हो गया आपका 4,00,000,000 और ये क्या बन गई आपके लिए बैलेंशीट में एक एसेट बन गई ये बैलेंशीट में एक एसेट बन गई हमारे लिए कि मतलब ये हमें पैसा वसूल करना है, जिस दिन आपको सर्विस मिल जाएगी आपका पैसा वसूल, आपकी वो बन गई एकस्पेंस लेकिन तिल दा टाइम दाइट इस कनवर्टे इंट इंट एकस्पेंस इट इस ये एसेट इन दा फॉर्म अफ प्री पेड एकस्पेंस आई होब ये कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा छोटा सा कॉंसेप्ट है बहुत ही अच्छा कॉंसेप्ट है प्री पेड एकस्पेंस आपने एकस्पेंस खर्चा जो है एडवांस में दे दिया उसके बदले में काम होना बाकी है काम करना बाकी है तो खर्चा आउस्टरनिंग तो वो क्या करेंगे अगले पर आते हैं लेकिन काम अगर करना करवाना बाकी है तो prepaid expense ठीक है और खर्चा अगर हमें देना बाकी है तो हमने पहले कवर किया था outstanding expense और राइट तो इसको जल्दी से समझ दो कोई भी doubt होता है अगर आपके दिवाब में कोई ऐसा concept है कि सर हमें accounting में समझ नहीं आ रहा cost accounting में management accounting financial environment में ऐसा कोई concept है तो हमें समझ नहीं आ रही है comment box में डाल दो ताकि मैं उसमें जल्दी जल्दी छोटी छोटी वीडियो आपके लिए बनाता चला जाओ लेकिन इस शर्थ के ओपर की चैनल को subscribe करो share करो और दोस्तों तक इस चैनल को पहुचाते जाओ all right so all the very best take care of yourself God bless you bye bye